सीइंग द सॉरोज, दुख देखे जब उन्होंने, प्रिंस सिद्धार्थ ने दुनिया के दुख देखे तो उन्होंने अपना पैलेस, अपना महल छोड़ दिया और वो मॉन्क बन गए, वो एक संन्यासी बन गए। He wandered here and there for seven year, सात साल तक इधर से उधर घूमते रहे और at last he acquired enlightenment, और एंड में उन्हें क्या मिली? एनलाइटनमेंट मीन्स उन्हें ज्ञान की प्राप्ति हुई अंडर आ पीपल ट्री, एक पीपल के पेड़ के नीचे उन्हें किसकी प्राप्ति हुई? ज्ञान की प्राप्ति हुई। ही स्टार्टेड प्रीचिंग, उन्होंने क्या करना शुरू कर दिया? उपदेश देना शुरू कर दिया और इस तरह से thus thus he became famous as Buddha, इस तरह से वो भगवान बुद्ध के रूप में क्या हुए? फेमस हुए। सेकंड क्वेश्चन है हमारा, क्वेश्चन नंबर फाइव है, what made Buddha to move out in the world to see enlightenment? क्यों भगवान बुद्ध बाहर गए, अपने किस चीज़ के कारण उनका इच्छा हुई कि मुझे ज्ञान की प्राप्ति करनी चाहिए, किस चीज़ ने उन्हें प्रेरित किया ज्ञान प्राप्ति के लिए? What made Buddha to move world to see enlightenment? इसका आंसर है, जब बुद्धा ने एक सिक मैन को देखा, एक ओल्ड मैन, एक बूढ़े आदमी को देखा, एक फ्यूनरल प्रोसेशन, एक अर्थी जाती हुई देखी, एक मॉन्क को बेगिंग फॉर आर्म, संन्यासी को भिक्षा मांगते हुए देखा, दीज साइट्स, इन दृश्यों ने उन्हें उतना मूव कर दिया, इतना प्रभावित कर दिया कि he at once went out in the world to see enlightenment about the sorrows he had witnessed. वो दुनिया में बाहर निकल गए to seek enlightenment about the sorrows he has witnessed. जो जो उन्होंने दुख देखे थे कि उन दुखों का क्या कारण है, इसके बारे में ज्ञान प्राप्ति करने के लिए वो बाहर निकल गए। इस तरह से इस वर्कशीट पर बेस्ड क्वेश्चन नंबर फोर्थ और फिफ्थ के आंसर भी हमने डिस्कस कर।